दोस्तों, बचपन से ही हर किसी को सुपरनैचुरल पावर का शौक रहता है और उसमें से भी Invisible होने की पावर लगभग हर किसी की फेवरेट है। लेकिन जब हम वक्त के साथ बड़े होते हैं तो हमें पता लगता है कि Invisible होना या फिर जो भी सुपरनैचुरल पावर होना ये केवल एक फिक्शन है। लेकिन इस फिक्शन को सच करने के लिए हम काफ़ी कोशिश करते हैं। कई बार ऐसे कॉन्सेप्ट निकालते हैं जो कि पॉसिबल होना लगभग इम्पॉसिबल है और कई बार कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट निकालते हैं जिससे Invisible तो हम हो नहीं सकते लेकिन इल्यूजन ज़रूर क्रिएट कर सकते हैं। और आज की वीडियो में हम लोग जानेंगे कि कैसे Invisible होना एक फिक्शन नहीं बल्कि एक पॉसिबिलिटी है। दोस्तों, पहले लोगों का मानना था कि अदृश्य होना केवल जादू टोने का काम है, लेकिन वक्त के साथ लोगों ने सोचा क्यों नहीं ये जादू हम भी करें। तो दोस्तों, इसी होड़ में कई लोगों ने ये तरीका निकाला कि वो अपने सामने एक बड़ी सी डिस्प्ले रख देंगे जो कि उनके पीछे कौन सी स्क्रीन है उसको सामने दिखा देगा, जिस वजह से वो Invisible से लगेंगे। लेकिन वो लोग Invisible तो नहीं लगे, लेकिन मूर्ख जरूर बन गए। इसके बाद लोगों ने सोचा कि वो आप फिजिक्स की मदद लेके इसे पॉसिबल कर सकते हैं। उन्हें इस कॉन्सेप्ट में केवल एक ही चीज़ पता थी कि अगर लाइट हमारे थ्रू रिफ्लेक्ट नहीं होगी तो हम दिखेंगे भी नहीं, जो कि सच है। लेकिन उन्होंने तरीका गलत अपनाया। उन्होंने लाइट को बेंड करने की कोशिश की, जिसकी वजह से हमारी पीछे की इमेज साफ नहीं दिख पा रही थी। अब हमें असल में मेन रीज़न जानना पड़ेगा कि हम Invisible कैसे हो सकते हैं। तो इसी बीच आती है फिजिक्स की एक और थ्योरी, यानी जितनी तुम्हारी डेंसिटी ज़्यादा होगी उस हिसाब से लाइट तुम्हारे थ्रू रिफ्लेक्ट करेगी। लेकिन अगर तुम्हारी डेंसिटी ही जीरो हो जाए तो उसके बाद तो लाइट तुम्हारे थ्रू केवल पास हो सकती है, रिफ्लेक्ट नहीं। दोस्तों, लेकिन अब ये सब कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, बल्कि साइंटिस्टों ने अब एक ऐसी चीज़ ट्राई की है जो कि 90% सक्सेसफुल है, क्योंकि उन्होंने एक ओकेप्यू सरफेस के ऊपर जिंक के मेटल लगा दिए थे और जब उसके ऊपर उन्होंने जिंक ऑक्साइड डाला और उसके बाद उसके ऊपर से लाइट पास कराई तो उन्होंने देखा कि वो ओपेक्यू सरफेस के ऊपर एक इमेज बनी है, यानी कि जो लाइट है वो उसके थ्रू पास हो चुकी है। पर दोस्तों, इसको आज के टाइम पे यूज़ करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि जिंक ऑक्साइड से भले ये चीज़ आर पार जा रही है, लेकिन सवाल तो अभी भी वही है कि साइंटिस्ट अभी तक इसे यूज़ क्यों नहीं कर पा रहे हैं। तो इसके पीछे का रीज़न ये है कि हमारे जो बॉडी में ब्लड फ्लो होता है और ब्लड वेसल्स जो होते हैं हमारी बॉडी के, उनको आर पार करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, जिस वजह से जिंक ऑक्साइड को अभी हम यूज़ नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन क्योंकि हमने इनिशियल स्टेज पे यानी पहली स्टेज की सीढ़ी हमने पार कर दी है, इस वजह से ये काफ़ी ज़्यादा पॉसिबल है कि आने वाले कुछ सालों में हम Invisible हो सकते हैं। खैर, अगर दोस्तों फैक्ट अच्छे लगे हो तो लाइक ज़रूर करना और चैनल पर नए हो तो subscribe करके घंटी ज़रूर दबाना।